नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है और पेश है इस वक्त राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान सरकार ने सभी प्रभारी मंत्रियों, राज्य मंत्रियों, सरकारी मुख्य सचेतक, उप मुख्य सचेतक को 15 दिन में अपने प्रभार वाले जिलों का दौरा करने के निर्देश दिए हैं। प्रभार वाले जिलों में विभिन्न बिंदुओं की समीक्षा करेंगे। सरकार ने आदेश जारी कर कहा कि सभी मंत्री राज्य के अन्य जिलों में दौरा कर अपने विभाग की योजनाओं की समीक्षा करेंगे और इसके साथ ही दौरा हर हिसाब से तय करेंगे कि आगामी छह महीने में सभी जिले कवर हो सके। इसके बाद सभी रिपोर्ट सरकार को भेजनी होगी। राजस्व विभाग में जमीन को लेकर बढ़ रही पेंडेंसी के बाद सरकार ने कलेक्टरों को जमीन आवंटन का अधिकार दे दिया है। अब कलेक्टर अपने स्तर पर जमीन आवंटित कर सकेंगे। राज्य सरकार ने इसी साल कलेक्टरों से जमीन आवंटन के पावर छीन लिए थे, लेकिन पांच महीने बाद ही सरकार को बैक होना पड़ गया। जिले में कलेक्टरों के पास जमीन आवंटन के लिए सरकारी के साथ ही संस्थाओं के भी प्रस्ताव आते थे, जिसमें कलेक्टर अपने विवेक के अनुसार उसमें निर्णय लेकर जमीन आवंटित कर सकते थे। इसमें कलेक्टर को चार हैक्टेयर तक जमीन आवंटन के अधिकार दिए हुए थे, लेकिन सरकार ने इसी साल जून 2020 में कलेक्टरों से जमीन आवंटन के अधिकार वापस ले लिए थे। शिक्षा विभाग की ओर से जिलों को दी जाने वाली रैंकिंग में इस बार जयपुर जिले ने बाजी मारी है। हनुमानगढ़ जिला तीसरे स्थान पर रहा। राजस्थान स्कूल शिक्षा परिषद ने शुक्रवार को अक्टूबर महीने की रैंकिंग जारी की। प्रदेश के सभी तैंतीस जिलों की इस रैंकिंग में दो सौ तीन दशमलव तीन चार अंक स्कोर प्राप्त कर जयपुर पहले स्थान पर रहा। दूसरा स्थान चूरू जिले का रहा। चूरू ने एक सौ छियानवे दशमलव नौ छह अंक का स्कोर प्राप्त किया। हनुमानगढ़ जिला एक सौ चौरानवे दशमलव तीन सात अंकों के स्थान पर तीसरे पर रहा। जयपुर लगातार तीसरे महीने पहले पायदान पर आया है और इससे पहले अगस्त और सितंबर में भी जयपुर पहले स्थान पर रहा था। शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा का गृह जिला सीकर इस बार एक सौ इक्यासी दशमलव तीन चार अंकों के साथ छठे स्थान पर रहा। राजस्थान स्कूल शिक्षा परिषद बयालीस पॉइंट के आधार पर हर माह रैंकिंग जारी करता है। अलवर पुलिस ने हरियाणा की कुख्यात इनामी बदमाश साहुन उर्फ काला को उसके साथ ही अखिल खान को गिरफ्तार किया है। इनसे देशी कट्टा व तीन कारतूस बरामद किए गए। पुलिस ने सूचना मिलने पर काली मोरी स्थित आईटीआई कॉलेज के सामने से दो संदिग्ध युवकों की तलाश की और इनके पास से एक देसी कट्टा व तीन कारतूस मिले। राज्य के अतिरिक्त मुख्य निर्वाचन अधिकारी कृष्ण कुणाल ने विधानसभा क्षेत्रों के निर्वाचन अधिकारियों से कहा कि चुनावी गतिविधियों को आसान करने के लिए गरुड़ मोबाइल ऐप विकसित किया गया है। चुनाव कार्य से जुड़े अधिकारियों व कर्मचारियों को इस ऐप के सभी फीचर्स बारीकी से समझना जरूरी है। उन्होंने अलवर में एक दिवसीय कार्यशाला में यह बात कही।
कुणाल ने बताया कि गरुड़ मोबाइल ऐप के माध्यम से बीएलओ द्वारा प्रत्येक मतदाता व उनके घर की जियो टैगिंग के साथ चुनाव संबंधी अन्य महत्वपूर्ण कार्य किए जाएंगे। ये काम सफलता से होने पर इस मोबाइल ऐप को पूरे भारत में लागू किया जाएगा। राजस्थान में उत्कृष्ट निर्यातकों को चयनित करने व पुरस्कृत करने के उद्देश्य से राज्य निर्यात पुरस्कार योजना के अंतर्गत वित्तीय वर्ष 2019-20 के लिए चयन करने के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं। आवेदन पत्र का प्रारूप व योजना के विस्तृत जानकारी विभागीय वेबसाइट पर उपलब्ध है। टोंक जिले के देवली पुलिस उप उपाधीक्षक वंदिता राणा के निर्देश पर दूनी थाना प्रभारी के निर्देशन में बड़ी कार्रवाई की गई। गठित पुलिस टीम ने प्रदेश में तीन जिलों में चोरी की घटनाओं को अंजाम देने वाले गिरोह मास्टरमाइंड समेत नौ साथियों को तीन माह के प्रयास के बाद दूनी थाना इलाके के राजमहल से गिरफ्तार कर लिया है। गिरोह में शामिल आरोपी टोंक, भीलवाड़ा और अजमेर के कई थाना क्षेत्रों, टोल नाकों, सोने मकानों, दुकानों और मोबाइल टावर पर चोरी की घटनाओं को अंजाम देने के साथ ही जेब तराशी का कार्य करते हैं। वहीं पुलिस टीम फरार आरोपियों की तलाश कर रही है। इसके बाद अन्य चोरियों का खुलासा होने की संभावना है। राजस्थान के चूरू जिले के एक अजीबोगरीब मामला सामने आया। यहाँ के रतनगढ़ में फिल्म स्टार संजय दत्त से मिलने की डिमांड करते हुए एक युवक पानी की टंकी पर चढ़ गया। हत्या के मामले में बाल अपचारी रह चुका युवक रतनगढ़ तहसील के गांव भानुदा का रहने वाला है। युवक का नाम राकेश शर्मा है। वह सुबह आठ बजे से ही भानी धोरा स्थित पानी की टंकी पर चढ़ा हुआ है। तब से वह लगातार ड्रामे कर रहा है और वहीं उसे देखने के लिए लोगों की भीड़ भी मौके पर उमड़ गई है। विश्व भर में कैंसर की बीमारी तेजी से फैल रही है। ऐसे में हर साल नेशनल कैंसर अवेयरनेस डे मनाया जाता है। कैंसर को क्योर करने और इसके बढ़ने से पहले ही इसकी समय पर जानकारी के लिए दुनिया भर में शोध हो रहे हैं। वहीं देश में भी कई शोधकर्ता आसान और सस्ते टेस्ट के लिए शोध में जुटे हैं। ऐसा ही एक शोध हो रहा है आईआईटी मद्रास की प्रयोगशाला में। खास बात यह है कि इस शोध से जुटी टीम का नेतृत्व जयपुर के आकाश चौधरी कर रहे हैं। यह पूरी टीम जिसे माइक्रोचिप पर काम कर रही है, वो शोध पूरा होने पर बाजार में आती है तो किसी भी कैंसर का पता लगाना डायबिटीज या गर्भावस्था का पता लगाने जितना ही आसान और कम खर्च लगने वाला होगा। जोधपुर के शास्त्री नगर में पंजाब नेशनल शाखा में फर्जी चेक लगाकर अज्ञात व्यक्ति ने वृद्धा के बैंक खाते से उनचालीस लाख रुपए निकाल लिए। वृद्धा अपने पुत्र के साथ रुपए निकालने बैंक पहुंची और पासबुक में प्रविष्टि कराई तो वारदात का पता चला। शास्त्री नगर थाना पुलिस ने बताया कि बलदेव नगर निवासी पतासी देवी ने जुलाई में बिरला स्कूल के पास स्थित अपना एक मकान सैंतालीस लाख रुपए में बेचा था और यह राशि शास्त्री नगर स्थित पंजाब नेशनल बैंक की शाखा में महिला के बैंक खाते में जमा करवा दिए थे ताकि पुत्र की शादी व अन्य जरूरत के समय उसे काम में ले सके।
जोधपुर में export promotion council for handicraft की ओर से चल रहे हैंडीक्राफ्ट वर्चुअल फेयर में इस बार निर्यातक एक लॉकिंग सिस्टम से अपने प्रोडक्ट की डिजाइन चोरी कर रहे हैं। निर्यातकों ने फेयर के लिए वर्चुअल स्टॉल व वेबसाइट के साथ ही पासवर्ड लॉगिंग सिस्टम खास तौर से तैयार करवाया है, जिसमें उत्पाद को लॉक करने वाला फीचर जोड़ा गया है। निर्यातक फेयर में अपने चुनिंदा बायर्स व विजिटर्स को पासवर्ड शेयर कर अपने प्रोडक्ट्स को शो कर रहे हैं। एनआईए ने राजस्थान के सीकर जिले के फतेहपुर कस्बे में शनिवार को सुबह सुबह बड़ी कार्रवाई की। एनआईए की टीम ने कस्बे के रोल साबसर और गेड़िया बड़ा गांव में दो घरों में छापामारी कर कार्रवाई की, जहां टीम ने सर्च ऑपरेशन चलाकर कुछ दस्तावेज जुटाए जिनकी जांच की जा रही है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार रोल साबसर गांव में ये कार्रवाई अयूब खान और गेड़िया गांव में सतार के घर की गई है, जहां एनआईए की टीम ने अचानक घुसकर सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया। करीब दो घंटे तक टीम ने दोनों घरों में दस्तावेज जुटाए, परिजनों से पूछताछ की और इसके बाद एनआईए की टीम ने फतेहपुर पुलिस थाने पहुंची, जहां अब भी टीम दस्तावेजों की जांच में जुटी है। राजस्थान में कोरोना संकट के बीच जल जीवन मिशन से तीन लाख परिवारों तक पानी पहुंचा है। केंद्र सरकार की इस योजना से गांव के हर घर तक पानी पहुंचाने का लक्ष्य है, जिसके अंतर्गत राजस्थान में एक करोड़ से ज्यादा कनेक्शन लगाए जाएंगे। सबसे अहम बात यह है कि कोरोना काल के बीच ही जल जीवन मिशन से लाखों परिवारों को बड़ी राहत पहुंचाने का काम सरकार ने किया है। जोधपुर में बासनी थाना पुलिस ने ऑनलाइन सामान मंगाने व नकली सामान डालकर लुटाकर ग्यारह दशमलव चौदह लाख रुपए की चपत लगाने वाले तीन आरोपियों को शुक्रवार को गिरफ्तार किया। मुख्य आरोपी डिलीवरी बॉय किसी अन्य के आधार कार्ड में एडिटिंग कर फर्जी नाम पते से नौकरी कर रहा था। थानाधिकारी दिलीप खदाव के अनुसार इंस्टाकार्ट प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की ओर से दर्ज ठगी के मामले में दिनेश कुमार, विक्रम विश्नोई और दोलाराम विश्नोई को गिरफ्तार किया गया है। जयपुर के हेरिटेज नगर निगम में अपना महापौर बनाने के लिए भाजपा ने मशक्कत शुरू कर दी है। भाजपा के पास अभी यहां बयालीस पार्षद हैं और उसे बहुमत के लिए इक्यावन के आंकड़े की आवश्यकता है। इस अंक से भाजपा आठ अंक दूर है। निर्दलीय जीतने वाली कुसुम यादव महापौर प्रत्याशी बनाए जाने से भाजपा के साथ हो चुकी है। अभी तक की स्थिति के अनुसार परकोटे के अधिकांश निर्दलीय कांग्रेस खेमे में जाते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन भाजपा भी अब निर्दलियों से संपर्क साधने में जुट गई है। वहीं भाजपा हेरिटेज में कांग्रेस की ओर से मुस्लिम प्रत्याशी नहीं बनाए जाने पर उपजी नाराजगी का फायदा उठाने की जुगत में है। सूत्रों के अनुसार भाजपा ने अपने शेष आंकड़े मिशन आठ को पूरा करने की जिम्मेदारी अपने वरिष्ठ नेताओं को सौंपी है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही और फिर हाजिर होंगे तमाम बड़ी खबरों के साथ। अगर आप व्यापार और उद्योग संबंधी समाचारों में रुचि रखते हैं तो हमारे नए YouTube चैनल विश्व कारोबार को देखिए, सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट कीजिए। विश्व कारोबार का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
SBT News के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।